Namaskar doston, अगर आप भी यूपी के अंदर निवास प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र ऑनलाइन बनवाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको e district की वेबसाइट पे कैसे रजिस्टर करना है, आज मैं आपको इसी बारे में इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, इसको लिए आपको अपने ब्राउज़र के अंदर आपको टाइप करनी है यूपी की जो e district की वेबसाइट है, जो कि है e district dot U P dot G O dot in. U R L में टाइप करने के बाद इस मेन वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक मैंने जो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उस पर क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आ चुका हूँ। अब देखिए यहाँ पे आप अपनी लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश आप जो आपको प्रेफर हो तो आपको यहाँ पे ऊपर से चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे लॉगिन करने के लिए आपको या रजिस्टर करने के लिए आपको सबसे पहले जाना होगा अपना सिटीजन लॉगिन के ऑप्शन पे है, जो कि आपका सिटीजन लॉगिन ई साथी, इसके ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे अगर पहले लॉगिन किया है तो यूज़र नेम, पासवर्ड, कैप्चा और सबमिट करके लॉगिन कर लेना है। अदरवाइज आप नवीन उपभोक्ता पंजीकरण के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए, जो कि यहाँ पे न्यू Registration करना है। इसमें देखिए आप सबसे पहले जो ऑप्शन होता है यहाँ पे आता है Login Id क्रिएट करनी होगी। तो यहाँ पे आपको सिक्स से एट डिजिट आपको Login Id देनी है। Login Id आपको सिलेक्ट करनी है और साथ में जो आपको यहाँ पे Login Id अपनी तरफ से चूज करनी है वो आप न्यूमेरिक प्लस आप, आप अल्फ़ाबेटिक चूज कर सकते हैं। और इसके बाद आप देखिए उपलब्धता की जांच करें पे क्लिक करें तो अगर ये आपकी अवेलेबल है तो आपके दिखा देगा, अदरवाइज आपको न्यू आईडी यहाँ पे क्रिएट करनी होगी। तो देखिए मेरी अवेलेबल है तो मैं इसको यहाँ पे क्रिएट कर लिया है। यही मेरी आप यूज़र नेम रहेगा। इसके बाद देखिए आपको आवेदक का नाम देना है, जो एप्लीकेंट का नेम रखना है आपको यहाँ पे जो भी है। इसके बाद उसका डेट ऑफ बर्थ आपको देना है, फिर इसका लिंक जो भी आपका सेक्स मेल है फीमेल है। इसके बाद आपको अपना स्थानीय पता जो भी आप जहाँ पे अभी रह रहे हैं वो आपको यहाँ पे एड्रेस फिल कर देना है। इसके बाद पिन कोड देना है, जिला सेलेक्ट करना है, मोबाइल नंबर देना है और email ID. Email ID optional है। इसके बाद आपको कैप्चा देके सुरक्षित कर लेना है। तो मैं जल्दी से इन्फॉर्मेशन फिल कर लेता हूँ और सुरक्षित के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे नीचे मुझे दे रहा है कि जो मेरा Registration वो सक्सेसफुल हो चुका है और ओटीपी मेरे मोबाइल नंबर पर सेंड कर दिया गया है। तो आपको देखिए यहाँ पे दोबारा से देखिए लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे देखिए आप लॉगिन पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे देखिए आपको दोबारा से सिटीजन लॉगिन ई साथी के अंदर जाना है, जहाँ पे आपका लॉगिन पेज होगा। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना देना होगा यूज़र नेम। जो अभी यूज़र नेम आपने क्रिएट किया है वो यहाँ पे डाल देना है। इसके बाद आपको देना है पासवर्ड या ओटीपी। यहाँ पे फर्स्ट टाइम तो आपको ओटीपी देना होगा जो आपके मोबाइल नंबर पे आएगा, जो कि सिक्स से एट डिजिट का ओटीपी होगा, उसको यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद आपको कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड चेंज करना होगा। अभी तो ओटीपी से आपका ये लॉगिन हुआ है तो यहाँ पे आपको एक पासवर्ड सेलेक्ट करना होगा। इसके लिए सबसे पहले आपको ओटीपी फिल करना होगा। जो ओटीपी अभी आपके मोबाइल नंबर पे आया है सेम ओटीपी आपको यहाँ पे फिल करना होगा। वो ओटीपी फिल करने के बाद आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड देना है। पासवर्ड आप स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखिए, या आप अल्फ़ाबेटिक और न्यूमेरिकल दोनों रख सकते हैं, या फिर आप स्पेशल कीवर्ड भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना पासवर्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद।
पासवर्ड बदले के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं पासवर्ड बदले के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, मेरा पासवर्ड चेंज हो गया है। यहाँ पे देखिए शो भी कर रहा है पासवर्ड है भी चेंज सक्सेसफुली। इसके बाद आपको होम पेज पे वापस आ जाना है। होम पेज पे वापस आने के बाद दोबारा से आपको लॉगिन, सिटीजन लॉगिन के ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पे इस बार आपको लॉगिन करना है। यूजर आईडी जो आपको देनी है, यूजर आईडी देनी है आपको, सेम यूजर आईडी आपको रखनी है। इस बार आपको ओटीपी नहीं देना है, जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया है वो पासवर्ड आपको फिल करना है, कैप्चा फिल करना है और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आप इस पोर्टल के अंदर लॉगिन हो जाएंगे और आपका Registration कंप्लीट हो जाएगा। अब देखिए आपको लॉगिन करने के बाद अब आपको यहाँ पे कई ऑप्शन मिलेंगे, कई सर्विसेज मिलेंगी। यहाँ पे आप जाति प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं, निवास प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं, आय प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। साथ में आपको गृह विभाग सेवा के से जितनी डॉक्यूमेंट सर्विस है आपको सब यहाँ पे मिल जाएगी। तो इस तरीके से आप रजिस्टर कर सकते हैं ई साथी यानी e district dot U P dot G O dot in की वेबसाइट पे आप रजिस्टर कर सकते हैं और यहाँ से आप कोई भी प्रमाण पत्र आसानी से ऑनलाइन बनवा सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र बनवाने के लिए मैंने अलग से कुछ वीडियो बनाई है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर इसी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो आप इनको देख के आप अपना आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र आसानी से बनवा सकते हैं।